So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों के तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करते हैं। आज के इस सेशन में हम लोग JHARKHAND POLICE 2024 भर्ती रनिंग डेट को लेकर के डिस्कशन करने वाले हैं और ये जान करके आप लोग को बेहद ही खुशी होगी कि आखिरकार ये जो रनिंग करवाने वाली है कौन सी एजेंसी आप लोग का रनिंग कंडक्ट करवाएगी। उस चीज़ का मैं चलिए यहाँ पे फाइनली रिवील ही कर देता हूँ। आप लोगों का जो रनिंग फिजिकल कंडक्टिंग एजेंसी है वो वही एजेंसी है जो कि अभी रिसेंट में उत्पाद सिपाही की दौड़ करा रही है। एजेंसी कौन सा है? Timing and technology India private limited Hyderabad. ये हैदराबाद वाली कंपनी ही आप लोग का रनिंग कंडक्ट करवा रही है। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कितने फ्रेश तरीके से अभी तक इतना दिन रनिंग का हो गया है, अभी तक जो भी टेक्निकल चीज़ है चीप को लेकर के उसमें अभी तक ज़रा सा भी कुछ किसी तरह का कुछ भी त्रुटि नहीं देखने को मिला है। और इस उम्मीद से हम लोग ये चीज़ कह सकते हैं कि जिस प्रकार एक अच्छे तरीके से उत्पाद सिपाही का रनिंग टेक्निकल चीज़ में भले वो टाइमिंग विद्यार्थियों के साथ वो चीज़ आ रहा है वो अलग बात है, बट जो टेक्निकल टीम है, टेक्निकल जो वस्तुएँ हैं, सामग्री है, उसमें एक ज़रा सा भी कोई भी समझिए कि उसमें त्रुटि नहीं है। बहुत ही फेयर तरीके से वो चीज़ सारे जो चीप है वो चीज़ वहाँ पे रीड किए जा रहे हैं। तो ये चीज़ जान करके आप लोग को बेहद ही खुशी की बात है। आखिरकार हम लोग बात करते हैं इसके रनिंग डेट को लेकर के, तो इसका जो रनिंग डेट है वो आप लोगों का नवंबर का पहला वीक से कंडक्ट करवाया जाएगा। अभी आप लोगों का चल रहा है अगस्त, समझिए कि समाप्त ही हो गया है, सितंबर अक्टूबर प्रॉपर आप लोगों के पास दो मंथ है और नवंबर के पहला वीक से ही आप लोग का दौड़ प्रारंभ होने की ये संभावना जताई जा रही है। जैसा कि आप सबों को पता होगा, कल या परसों शायद कैबिनेट की आप लोगों का वो चीज़ रखा गया था, तो कैबिनेट में इस चीज़ को बात डेट तो ऐसी फिक्स नहीं बताया गया है कि इस डेट से रनिंग होगा, बट उस कैबिनेट बैठक में इस चीज़ की ज़रूर चर्चा हुई है कि आप लोग का जो फिजिकल है वो timing and technology India limited Hyderabad वाली कंपनी ही आप लोग का रनिंग कंडक्ट करवाएगी। जो भी अभी कैंडिडेट उत्पाद सिपाही में भाग लिए थे, चाहे आप सफल हुए हों चाहे आप विफल हुए हों, डजेंट मैटर, आप सफल हुए हों तो आप इसी प्रकार रनिंग को आप लोग बरकरार रखिए, चाहे आप विफल भी हुए हों तो उन गलतियों पर विशेष तौर पर आप ध्यान दे करके काम कीजिए। और अभी भी प्रॉपर आप लोगों के पास दो मंथ का प्रॉपर समय है, इस दो मंथ को अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ कीजिए, उन गलतियों पर काम कीजिए, निश्चित आगे जा कर के आप लोग को JHARKHAND POLICE में सफलता अवश्य देखने को आप लोगों को मिलेगी।
और टाइमिंग यहाँ पे मेल कैंडिडेट का बात करते हैं तो टाइमिंग उत्पाद सिपाही के जैसा ही आप लोग का एक घंटे का दस मिनट दौड़ कवर करना है। लेकिन यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट की बात करते हैं, टाइमिंग में थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिला है। जैसा कि अभी रिसेंट उत्पाद सिपाही का दौड़ हो रहा है, इसमें तो आप लोग का पाँच किलोमीटर कवर करने के लिए चालीस मिनट का समय दिया गया है, बट JHARKHAND POLICE में आप लोग को आधा घंटा मीन्स तीस मिनट का ही समय दिया गया है पाँच मिनट को कवर करने के लिए। और अभी जिस प्रकार से आप डाटा रेशियो देख पा रहे होंगे एक्साइज कांस्टेबल में रनिंग पास अभ्यर्थियों का, तो मेल कैंडिडेट में फिफ्टी टू सिक्सटी प्रतिशत मेल हैं जो कि वो फिजिकल को पास कर पा रहे हैं। वहीं फीमेल में डाटा देखा जाइए तो फीमेल में डाटा की संख्या ये सत्तर से अस्सी प्रतिशत है। ये ऐसा क्यों? चूँकि चालीस मिनट में पाँच किलोमीटर थोड़ा समय उनको ज़्यादा दिया गया है। लेकिन हाँ, JHARKHAND POLICE में आप लोग का मेहनत थोड़ा सा दुगुना करना पड़ेगा, चूँकि वहाँ पे आधा घंटा का ही समय दिया गया है। और उत्पाद सिपाही में ऐसे बात करते हैं सीट भी तो लिमिट मात्र का सीट है, बट JHARKHAND POLICE में काफ़ी मात्रा में आप लोग का सीट है। तो विशेष तौर पर उस चीज़ को फोकस करते हुए अपने समय में थोड़ा सा कमी लाने का प्रयास कीजिए। आप लोग जो भी ध्यान दिए होंगे उत्पाद सिपाही में मेरा इतना समय हो रहा है, नहीं हो रहा है, इससे तो बहुत कुछ आप लोग को सीख मिला ही होगा।